Hi friends, welcome again to my YouTube channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, नवरात्रि चल रही है और नवरात्रि में व्रत में कुछ स्पेशल बनाना ज़रूरी है। तो आज हम आपके लिए लाए हैं व्रत वाली Sabudane Ki Khichdi, जिसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है और यमी लगता है खाने में। सो फ्रेंड्स, चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने Sabudane Ki Khichdi बनाना। इसके लिए हमने लिया है दो मीडियम साइज़ के आलू को हमने काट लिया है, पतला पतला काटा है हमने, तो हमने आलू कट करके ले लिया है। हमने लिया है आधी छोटी चम्मच काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर और दो तीन चिलीज़, देसी घी एक चम्मच के करीब, और हमने लिया है आधा चम्मच जीरा पाउडर, और हमने खड़ा जीरा लिया है, इसको हमने क्रश करके लिया है। हमने लिया है सेंधा नमक स्वाद अनुसार। इन सारी चीज़ों को हम यूज़ करेंगे साबूदाने को बनाने में। हमने साबूदाना लिया है, इसको मैंने एक घंटे पहले ही गर्म पानी में भिगो के रख दिया था। अब ये बनाने के लिए रेडी है। अब हम देसी घी को एक पैन में डालेंगे और इसे गर्म होने देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe ज़रूर करें और हमें कमेंट करके बताएँ कि आपने हमारी वीडियो की रेसिपी को ट्राई किया या नहीं। हमारी पैन में रखी हुई घी गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने ज़ीरा लिया था, उस जीरे को हम इसमें ऐड करेंगे। जीरा को थोड़ा सा चटकने देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिलीज़। आप ग्रीन चिलीज़ कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा ग्रीन चिलीज़ ले सकते हो। मैंने यहाँ पे तीन चिलीज़ को काट के लिया है। इसे हम भून लेंगे थोड़ा सा। अब इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने आलू को पतला पतला काट कर रखा था, उस आलू को ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, पतला आलू काटने से ये होता है ना कि हमारे आलू जल्दी नरम हो जाते हैं और पक जाते हैं और हमें इसे में बनाने में आसानी होती है। हम आलू को एक मिनट तक हाई फ्लेम पे ऐसे ही चलाएंगे। हमें अपने आलू को चलाना बंद नहीं करना है, इसे चलाते रहना है ताकि आलू नीचे से जले ना। ऐसा करने से क्या होता है ना, हमारे आलू में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और हमारे साबूदाने बहुत अच्छे बनते हैं और खाने में बहुत ही चटपटे लगते हैं। तो व्रत में चटपटा खाना तो बनता ही है ना। अब हम इसे लीड से ढक के रख देंगे। एकदम लो फ्लेम पे हमें इसे ढकना है दो मिनट के लिए। दो मिनट बाद हम इसे खोल के देखेंगे और इसे एक बार फिर से चला कर देख लेंगे कि हमारे आलू पके हुए हैं कि नहीं। हमारे आलू अभी थोड़े से कच्चे हैं, सो हम इसे दो मिनट के लिए और ढक देंगे लो फ्लेम पे ताकि हमारे आलू अच्छे से पक जाएं। तो हमने इसे दो मिनट के लिए ढक दिया है। आपने देखा फ्रेंड्स, हमारे आलू का कलर बिल्कुल भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये एकदम पक चुका है, नरम हो चुका है बिल्कुल भी, और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आने वाला है जब आप इसमें साबूदाना ऐड करके खाएंगे। अब फ्रेंड्स, हम इसमें मसाले ऐड करेंगे और इसे और टेस्टी बनाएंगे। हम इसमें ऐड करेंगे हमने जो जीरा पाउडर लिया था, और इसमें ऐड करेंगे हम काली मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग व्रत वाला नमक यानी कि सेंधा नमक डालेंगे। हम नमक को आधा ही डालेंगे, आधा नमक रख लेंगे। मैं बाद में बताऊंगी इस आधे नमक का क्या होगा। और इसे अच्छे और मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं तो हम इसे ढक के दो मिनट के लिए रख देंगे ताकि हमारे आलू में जो हमने मसाले डाले हैं वो अच्छे से मिल जाएं। दो मिनट हो चुके हैं, अब हम खोल के देख लेंगे। हमारे मसाले बिल्कुल भी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं आलू में। अब हम इसमें डालेंगे मूंगफली। इससे क्या होता है ना, हमारे साबूदाने का टेस्ट डबल हो जाता है, बहुत ही अच्छी लगती है ये खाने में। फ्रेंड्स, यहाँ पे ना मैंने रोस्टेड मूंगफली यूज़ की है। अगर आपकी मूंगफली रोस्टेड नहीं है तो आप इसे जब आलू भून रहे थे ना तो आलू के साथ मूंगफली को भी भून सकते हैं। आप चाहें तो इसमें मूंगफली के साथ मखाना भी ऐड कर सकते हैं, वो टेस्ट पे बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने साबूदाने भिगो के रखे थे, सारे साबूदाने को हम इसमें ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। फ्रेंड्स, हमें साबूदाना पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि हमने साबूदाना भिगो के रखा था तो ये ऑलरेडी नरम हो चुका है। सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है आराम से। हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। हमने जो नमक रखा हुआ था अब उसे ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने बाद में नमक इसलिए ऐड किया है ताकि हमारे साबूदाने में भी नमक का फ्लेवर आ जाए और ये टेस्ट वाइज बहुत ही अच्छा लगे खाने में। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे दो मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पे ढक के रख देंगे ताकि साबूदाने में हमने जितने भी मसाले डाले हैं वो अच्छे से मिल जाएं और टेस्ट में बहुत ही अच्छे हो जाए। दो मिनट हो चुके हैं, अब हम अपनी लीड को हटा के देख लेंगे। हमारे साबूदाने बिल्कुल भी पक चुके हैं। इसे एक बार चला लेते हैं, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। वाह, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है हमारे साबूदाने से। हम इसे ऐसे करके देख लेंगे हाथ से दबा के, ताकि पता चले कि हमारे साबूदाने गल चुके हैं। अब ये रेडी टू सर्व है। इसे हम एक कटोरी में या प्लेट में जिसमें भी आपको निकालना है उसमें निकाल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, रेडी है हमारे साबूदाने। अब हम इसको और थोड़ा चटपटा बनाने के लिए इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर। तो हम एक चुटकी ज़ीरा पाउडर लेंगे और इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर। हम इसमें एक चुटकी काली मिर्च लेंगे और उसे भी ऐड कर देंगे, स्प्रेड कर देंगे। सो फ्रेंड्स, रेडी है हमारा साबूदाना। व्रत वाले साबूदाने, टेस्टी चटपटे यम्मी साबूदाने, खाने में बहुत ही टेस्टी बने हुए हैं ये। सीरियसली बहुत ही टेस्टी बने हुए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ पास से। वाह, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं और यम्मी बने हुए हैं। फ्रेंड्स, आप भी इसे घर पे बनाएं और ट्राई करें और कमेंट करके बताइए कि कैसी लगी आपको हमारी रेसिपी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Friend,
Bye bye, take care.